हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। मैं Sangeeta from LearnoHub, the free learning platform, जहां आप पढ़ सकते हैं math science SST absolutely free at LearnoHub.com। बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे ICSE class 7 history. Topic हमारा है rise of Christianity. Rise of Christianity, तो हमारा चैप्टर आज का जो है वो है Rise of Christianity, तो हम इसे डिस्कस करेंगे यहाँ पर। चैप्टर इंपॉर्टेंट है, इसलिए हर एक चीज़ को हमें ध्यान से समझना है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। टॉपिक्स यहाँ कौन-कौन से कवर होंगे? टॉपिक्स सारे कवर होंगे, यानी कि पूरा पूरा चैप्टर हम लोग यहाँ पर कवर करेंगे। आइए बात करते हैं क्या-क्या टॉपिक्स हैं। फर्स्ट हमारा है the Medieval Period. The Medieval Period में हम लोग सबसे पहले पढ़ रहे हैं हिस्ट्री, तो जानेंगे कि हिस्ट्री को किन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, क्यों किया गया है, और उसमें मेन फोकस जो हमारा रहेगा वो Medieval Period पर रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट हम आते हैं Birth of Christianity. Birth of Christianity की बात करें तो हम ये जानेंगे कि क्रिश्चियनिटी जो है वो कहाँ से आई, किसके द्वारा आई, किस तरीके से लोगों के बीच में पहुंची, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। फिर है Main Teachings of Jesus. इसमें मेन हम पढ़ेंगे जीसस के बारे में। तो जब जीसस के बारे में पढ़ेंगे तो उनकी टीचिंग्स के बारे में जानेंगे, किस तरीके से उनकी टीचिंग्स क्या थी, कैसे कैसे स्प्रेड हुई, ये सारा कुछ हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं the Medieval Period, जो हमारा फर्स्ट टॉपिक है। तो Medieval Period, इसके बारे में बात करने से पहले सबसे पहले देखिए, कोई भी चीज़ होती है तो उस वर्ड की हमें ओरिजिन जाननी होती है। तो इसकी ओरिजिन कहाँ से हुई वो हम समझेंगे। तो मेडिवल जो वर्ड है इसकी ओरिजिन है लैटिन वर्ड से, जिसका मतलब है मिडिल, ठीक है। तो Medieval Period की बात कर रहे हैं तो एक ऐसा समय जो बीच का है उसके बारे में हम बात करेंगे। Medieval Period यानी कि बीच का जो काल होगा, बीच का जो समय होगा, बीच का जो पीरियड होगा, उसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। अब अगर हम हिस्ट्री की बात करें, देखिए ये हम Medieval Period ले रहे हैं, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हिस्ट्री, हिस्ट्री के हिस्ट्री हम पढ़ रहे हैं, तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, हिस्ट्री जो है उसको डिवाइड करेंगे। अच्छा, हिस्ट्री को डिवाइड किया गया है, मतलब हम नहीं करेंगे, वो पहले से डिवाइड है, और लगभग हर कंट्री में हिस्ट्री को जो है थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। क्यों किया गया है? देखिए, किसी भी चीज़ को ज़्यादा अच्छे तरीके से जानने के लिए उसको अलग-अलग पार्ट्स में अगर डिवाइड करते हैं तो उसके बारे में हम ज़्यादा अच्छे से समझ सकेंगे। अब अलग-अलग पार्ट्स में क्यों डिवाइड करते हैं? हमने देखा कि जो मनुष्य था, ह्यूमन जो था, वो पहले से किस तरीके से रह रहा था, धीरे-धीरे उसने सेटल होना सीखा, सिविलाइजेशन हुआ, ठीक है। फिर उसके बाद हम देखते हैं धीरे-धीरे, अ, स्क्रिप्ट, स्कल्पचर, और उसके अलावा हम देखते हैं तरह-तरह की आर्ट्स है, ठीक है, लैंग्वेज है, तरह-तरह की चीज़ें जो हैं वो सारी चीज़ें डेवलप हुई। तो जिस तरीके से चीज़ें डेवलप हुई, ये अचानक से होने वाली चीज़ नहीं है, धीरे-धीरे चीज़ें डेवलप हुई हैं, ठीक है।
तो हमने देखा एक लंबे टाइम के बाद एक हमें चेंज दिखता है, ठीक है। फिर एक लंबा पीरियड आया, उसके बाद हमें चेंज दिखता है। ये चेंज कैसा रहता है? सोशल, ठीक है, कल्चरल भी दिखता है, ठीक, हर तरीके का यहाँ पर हमको चेंजेस जो हैं वो पॉलिटिकल, हर तरीके के चेंजेस जो हैं वो एक टाइम के बाद दिखते हैं। तो वहाँ से क्या किया जाता है कि डिवाइड किया जाता है कि चीज़ों को हम ज़्यादा अच्छे से समझ सकें। चलिए आगे समझते हैं। तो यहाँ पर we divide history into three periods, ठीक है, हिस्ट्री को थ्री, थ्री पीरियड्स में डिवाइड किया गया है। कौन कौन से पीरियड्स हैं उसके बारे में हम जानेंगे अब। चलिए देखते हैं डिवीजन ऑफ हिस्ट्री। हिस्ट्री जिसे कि थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट आता है एंशिएंट और अर्ली पीरियड। एंशिएंट और अर्ली पीरियड सिक्स क्लास में आपने पढ़ा था, सेटलमेंट, सिविलाइजेशन वगैरह के बारे में, वो आपका आता है एंशिएंट और अर्ली पीरियड, यानी कि बिल्कुल स्टार्टिंग का टाइम या पुराना टाइम, ठीक है। फिर आपका आता है मेडिवल और मिडिल पीरियड, ठीक है। मेडिवल और मिडिल पीरियड जैसा कि समझ में आता है नाम से कि ये बीच का काल होगा, ठीक है, बीच का पीरियड होगा। फिर आता है आपका मॉडर्न पीरियड, यानी कि बाद का। तो अलग-अलग तरीके से इसको डिवाइड किया गया है, जैसा कि हमने बात की थी कि कल्चरल, सोशल, पॉलिटिकल हर तरह के चेंजेस होते हैं। एक लंबे टाइम के बाद हम देखते हैं चीज़ें जो है अचानक से काफ़ी चेंज दिखती हैं, अचानक से वो नहीं हुई होती, धीरे-धीरे वो चेंजेस आ रहे होते हैं, उसके बेस पर इनको, इनका डिवीज़न किया गया है। आगे चलते हैं। तो हमने हिस्ट्री का डिवीज़न देख लिया। मेन फोकस हमारा रहेगा Medieval Period पे, ठीक है, क्योंकि हमने जो सिक्स क्लास था तो एंशिएंट पीरियड पढ़ लिया। जो हमारा सेवेंथ क्लास है इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे, इसको हम लोग पढ़ेंगे Medieval Period, और फिर उसके बाद जब हमारा एट्थ क्लास आएगा तब हम लोग वहाँ पर डिस्कस करेंगे मॉडर्न पीरियड, ठीक है। तो फिलहाल हम जब बात कर रहे हैं सेवेंथ क्लास, जहाँ पर Medieval Period के बारे में ही आपका जो सिलेबस है उसी पे है, तो सारा फोकस जो हमारा रहेगा इसी पे रहेगा मेन, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं Medieval Period के बारे में। अब सबसे पहले हमारे माइंड में ये आता है कि अगर हम देखें कि हिस्ट्री को थ्री पार्ट्स में तो डिवाइड कर दिया गया, क्या हर कंट्री का ये डिवीज़न जो है सेम टाइम पर हुआ होगा? मैक्सिमम जगह पे अगर हम देखें हिस्ट्री को थ्री पार्ट्स में ही डिवाइड किया गया, थ्री पीरियड्स में डिवाइड किया गया है, बट क्या सभी जगह के ये जो पीरियड्स हैं कि एंशिएंट पीरियड, फिर मिडिवल, Medieval Period, फिर उसके बाद मॉडर्न पीरियड, क्या ये सेम रहे होंगे? नहीं, अलग-अलग टाइम पे। जैसे देखिए यूरोप में सिविलाइजेशन वगैरह हमने देखा पहले आया, इंडिया में बाद में आया, ठीक है। इंडिया का नाम हम लोग इसलिए ले रहे हैं क्योंकि हम लोग इंडिया में रहते हैं तो हमको एक क्यूरियोसिटी होती है उसके बारे में जानने के लिए। तो अब अगर बात करें इंडिया का Medieval Period की वो किस टाइम में रहा, तो इंडिया का Medieval Period जो था वो था eighth to mid eighteen century. अब फिर वही बात आती है कि हमने बात की थी कि कोई भी चीज़ जब हमको ज़्यादा अच्छे से समझनी है तो उसको हमको अलग-अलग पार्ट्स में अगर हम डिवाइड करते हैं तो उसके बारे में हम ज़्यादा अच्छी तरह समझ सकते हैं। चलिए सबसे पहले हम मेडिवल जो पीरियड है इंडिया का कब से कब तक उसको देखते हैं। India's medieval period eighth to the mid eighteen century, ठीक है। अब इसको भी आगे डिवाइड किया गया है, ल-, आपका अर्ली Medieval Period और उसके बाद लेटर Medieval Period, ठीक है। अर्ली Medieval Period जो कि आप आपका आता है eighth to eight, थर्टीन सेंचुरी। फिर उसके बाद आता है आपका later medieval period thirteen to eighteen century, ठीक है। अब इसमें अर्ली Medieval Period जो है, इस समय तक इंडिया में डायनेस्टीज़ वगैरह जो थी वो बननी शुरू हुई थी, ठीक है। जैसे चोलाज, गुर-, गुर्जराज, प्रतिहाराज, ये सभी जो डायनेस्टीज़ थी ये इस टाइम में आ रही थी। फिर हम बात करते हैं later medieval period. Later medieval period तो इंडिया में इस टाइम में बहुत ज़्यादा चेंजेस हुए, बहुत कुछ यहाँ पर चेंज हुआ, ठीक है। यहाँ का पॉलिटिकल अगर हम देखेंगे, पॉलिटिक्स जो है थी वो भी चेंज हुआ, आ, उसके अलावा कल्चरल, मतलब हर चीज़ें जो थी यहाँ पर चेंज हुई। तो इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो लेटर Medieval Period की अगर हम बात करते हैं, इसको भी टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट आपका आता है सल्तनत, दिल्ली सल्तनत फेज, जो कि आत-, आपका आता है 1200 टू 1526 वाला टाइम, ठीक है। फिर आपका आता है मुगल डायनेस्टी, जो कि आपका आता है 1526 टू मिड एटीन सेंचुरी वाला टाइम, ठीक है। तो मुगल डायनेस्टी, दिल्ली सल्तनत जिसमें कि औरंगजेब, बलबन, इन सब के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। फिर आपका आता है यहाँ पर मुगल डायनेस्टी। तो मुगल डायनेस्टी की अगर हम बात करते हैं तो आपका हुमायूं, अकबर, ठीक है, ये सभी इसमें आएंगे, मतलब, आ, बाबर, हुमा-, अकबर, हुमायूं, ये सभी के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो फिलहाल इंडिया का जो Medieval Period था उसके बारे, बारे में हमने यहाँ पर डिस्कस किया कि इंडिया का Medieval Period कब से कब तक रहा। चलिए आगे चलते हैं। तो अभी हमने बात की थी इंडिया के Medieval Period के बारे में, अब हम बात करेंगे यूरोप के Medieval Period के बारे में, क्योंकि हमारा जो ये चैप्टर है मेन उसी पे है, ठीक है। तो हम लोग यूरोप के Medieval Period के बारे में बात करेंगे कि कब का, कब से कब तक रहा। चलिए, तो जैसा हमने इंडिया के बारे में बात की थी कि इंडिया का आपका एट्थ सेंचुरी टू हम देखते हैं mid eighteen century, but Europe में उससे पहले Medieval Period जो था वो स्टार्ट हो चुका था, ठीक है। यहाँ आपके सामने सेवन कॉन्टिनेंट है, इन सेवन कॉन्टिनेंट्स में से हम बात करते हैं यूरोप के बारे में, ठीक है। तो यूरोप के Medieval Period की अगर हम बात करते हैं तो वो आता है आपका 600 CE to 1500 CE, ठीक है। तो ये जो टाइम पीरियड है ये है यूरोप के Medieval Period का। अब फिर से वही बात कि ये जो ट्रांजिशन पीरियड थे, ठीक है, जो ये ट्रांजिशन हुआ पीरियड्स में वो अचानक से नहीं हुआ था, ठीक है। ये चेंजेस जो थे वो अचानक से नहीं हुए थे, ये धीरे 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 होने वाले चेंजेस के बेस पे इनको डिवाइड किया गया है। चलिए आते हैं नेक्स्ट हमारे टॉपिक पे, birth of Christianity. Birth of Christianity जिसमें हम पूरा डिस्कस करेंगे कि, अ, Birth of Christianity जो है वो कैसे हुई, किसके द्वारा हुई, ये सारी चीज़ें, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले Palestine was conquered by Rome in the middle of the first century BCE, ठीक है। दे अपॉइंटेड हेरोड। तो अगर हम बात करते हैं फर्स्ट सेंचुरी बीसीई के मिड वाले टाइम में, तो उस टाइम में रोम जो था उसने कॉन्कर्ड कर लिया था किसको, पैलेस्टाइन को। पैलेस्टाइन को कॉन्कर्ड कर लिया था रोम ने और वहाँ पर अपना रूलर हेरोड उसे वहाँ पर उन्होंने बिठा दिया था। तो हेरोड जो था बहुत ही क्रूअल था, क्रूअल था इन द सेंस कि वो बहुत बुरी तरह से लोगों को ट्रीट करता था, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम बात करें कि पैलेस्टीन में रहने वाले जो ज्यूज थे तो जीव्स जो थे उन्होंने बहुत ज़्यादा अगर देखें तो एट्रोसिटी जो है बहुत ज़्यादा इन्होंने सही है। अगर हम बात करते हैं कि वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा एट्रोसिटी जो है वो या फिर सबसे ज़्यादा बुरा किसके साथ हुआ है, तो उसकी बात अगर हम करते हैं बैड बिहेवियर वगैरह किसके साथ सबसे ज़्यादा हुआ है, तो वो जीव्स थे जिनके साथ बहुत ज़्यादा बुरा किया गया। तो रोम ने जब पैलेस्टाइन पे को कॉन्कर्ड कर लिया तो उसके बाद आप सोच सकते हैं कि जब कोई भी कंट्री जो होती है वो दूसरी कंट्री को कॉन्कर्ड कर लेती है तो उसके साथ वो कैसा बिहेवियर करते होंगे। ज़्यादातर हमने देखा है कि बुरा बिहेवियर ही करते हैं, वहाँ के लोगों को स्लेव्स वगैरह बना लिया जाता है, उनकी फ्रीडम छिन जाती है। वही चीज़ यहाँ भी हुआ, बट यहाँ पर उससे बहुत ज़्यादा हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर जो जीव्स थे उनकी फ्रीडम जो थी वो पूरी तरह से छिन गई, उनके साथ बहुत ज़्यादा एट्रोसिटी वगैरह हुई, ठीक है, उनके साथ बहुत ज़्यादा इनजस्टिस हुआ, उन्हें मारा पीटा जाता था। उन्हें जो रूलर था हेरोड, उसी को गॉड मानने के लिए कहा जाता था कि उसी को गॉड माना जाए, जो उनके गॉड हैं उन्हीं की वर्शिप की जाए। ये लोग अप, जो जीव्स थे अपने गॉड जो थे उनको छोड़कर वो हेरोड की वर्शिप करें और उन्हें बहुत ज़्यादा मारा पीटा जाता था, ठीक है। तो मतलब जितना बुरा उनके साथ किया जा सकता था उन, उतना बुरा उनको उनके साथ किया जाता था। उनकी फ्रीडम जो थी वो पूरी तरह से छिन गई थी। तो लेकिन फिर भी क्या था कि जीव के जीव्स जो थे यहूदी जिन्हें कि कहा जाता है, उनके साथ इतना बुरा भी था, फिर भी उनके साथ एक होप थी। क्या थी, कैसे था, वो हम समझते हैं। परेशान थे ज्यूस, लेकिन फिर भी उन्हें एक होप थी। होप के साथ वो वेट कर रहे थे कि कोई मसीहा आएंगे जो कि गॉड का किंगडम पैलेस्टाइन में इस्टेब्लिश करेंगे। बट उनका ये जो होप थी उनकी बहुत ज़्यादा थी, ठीक है। एक तो होता है लोग परेशान है, उससे होप करते हैं कि जो रूलर है वो बहुत क्रूअल है, वो हटेगा, हो सकता है उसके बाद चीज़ें जो हैं कंडीशन सही हो, लेकिन फिर भी उनका ये फेथ जो था वो बहुत ज़्यादा था। वो क्यों था वो समझते हैं। This belief on prediction of the prophets in the Old Testament, ठीक है। तो उनका ये बिलीफ जो था वो किस वजह से था, क्योंकि उन जो प्रेडिक्शन की, किया गया था ओल्ड टेस्टामेंट में, प्रेडिक्शन किया गया था कि आगे कोई मसीहा आएंगे या फिर आगे कोई गॉड के रिप्रेजेंटेटिव आएंगे जो कि इस्टेब्लिश करेंगे किंगडम गॉड का, ठीक है। इसलिए इनका बिलीव ऐसा था। अच्छा, ओल्ड टेस्टामेंट क्या होता है, यहाँ पर एक क्वेश्चन उठता है कि ओल्ड टेस्टामेंट क्या है। तो ओल्ड टेस्टामेंट बाइबल को अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। जो फर्स्ट पार्ट है उसका, उसी को ओल्ड टेस्टामेंट के नाम से जाना जाता है। उसी में ये प्रेडिक्शन था कि आगे कोई आएगा जो कि गॉड का किंगडम इस्टेब्लिश करेगा। Birth of Christianity, इसी में आगे चलते हैं तो आता है the birth of Jesus and beginning of Christianity, जिसका कि जीव्स जो थे वो बहुत ज़्यादा वेट कर रहे थे, ठीक है। और हम सब भी वेट कर रहे थे कि आगे कौन आएगा, क्या चीज़ें रहेंगी। आइडिया तो आप सभी को है, लेकिन फिर भी हम लोग भी वेट कर रहे थे कि जीसस कब आते हैं। तो अब जीसस जो है उनका उन बर्थ होगा और उसी के साथ ही साथ बिगनिंग होगी क्रिश्चियनिटी की, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि जीसस आए और तुरंत ही लोगों की प्रॉब्लम्स जो थी वो सॉल्व हो गई, प्रॉब्लम्स जो थी वो ख़त्म हो गई, ऐसा नहीं था। लेकिन फिर भी हम बात करेंगे कि चीज़ें जो हैं यहाँ से उसका जो सुधार था, ठीक है, वो चीज़ें स्टार्ट हुई, ठीक है। तो the birth of Jesus and beginning of Christianity, Jesus के बर्थ के साथ ही बिगनिंग हुई किसकी, क्रिश्चियनिटी की।
हम देखते हैं फोर्थ बीसीई के दौरान हेरोड, जो कि क्रूअल रूलर था, जिसके बारे में हमें, हमने अभी डिस्कस किया, उसकी डेथ हो जाती है, ठीक है। फोर टू सिक्स बीसी के दौरान जीसस जो है उनका जन्म होता है, उनका बर्थ होता है, ठीक है। Lord Jesus was born in the small village of Bethlehem in Palestine in four to six B C E. देखिए ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। क्वेश्चन जो है आपका वन मार्क में, फिल इन द ब्लैंक्स में, मैच द फॉलोइंग में और, uh, ट्रू फॉल्स में कहीं भी आ सकता है, ठीक है। तो ये आपको अच्छे से चीज़ें जो हैं वो समझनी है और याद रखना है। तो जीसस का बर्थ जो था वो कहाँ था? बेथल में, बेथलहम में हुआ था, जो कि था फोर टू सिक्स बीसीई, ठीक है। बेथलहम कहाँ था? पैलेस्टाइन का एक छोटा सा गांव था, वहाँ पर एक छोटा सा विलेज था, वहाँ पर इनका जन्म हुआ था, ठीक है। Jesus, who is believed to be the son of God, was born, uh, to his mother's name Mary, ठीक है। तो इनकी मदर एंड फादर, इनके भी नेम जो हैं वो आपको याद होने चाहिए। तो उन मदर का नेम मैरी एंड फादर का नाम जोसेफ, जो कि एक कारपेंटर थे, ठीक है। जीसस जो कि डिसेंडेंट थे किसके? डेविड, ठीक है। डेविड एक रूलर थे जिन्होंने क्या किया था? इजराइल, इजराइल पहले के टाइम में इजराइल जो था उसको दूसरी कंट्री के लोगों ने कॉन्कर्ड कर रखा था, ठीक है। थोड़ा सा स्टोरी समझेंगे। इजराइल जिसे कि जीसस के ही बर्थ के, जीसस के बर्थ के थाउजेंड ईयर पहले की बात है कि इजराइल जिसे कि लोगों ने कॉन्कर्ड कर रखा था दूसरी कंट्री के लोगों ने, डेविड जिनके के डिसेंडेंट थे जीसस, तो डेविड ने उन्हें क्या करवाया था? आज़ाद करवाया था, ठीक है। तो descendant from David the famous ruler of Israel, ठीक है। तो इजराइल के फेमस रूलर थे जिन्होंने इजराइल को लंबे टाइम के बाद आज़ाद कराया था, ठीक है। तो यहाँ तक आपको चीज़ें समझ में आई। तो जीसस का बैप्टिज्म हुआ, ठीक है। तो बैप्टिज्म ऑफ जीसस के बाद जीसस, अ, ऐसा रिवील हुआ कि जीसस का एक मिशन है जिसका कि टाइम आ गया है। जीसस को भी फील हुआ कि उनका जो मिशन है उसका टाइम आ गया है कि उसे पूरा किया जाए। तो जीसस का मिशन क्या था? मिशन उनका ये था कि लोगों को बुराइयों से हटाना है, बुराइयों से बचाना है और उनको विक्ट्री ऑफ गुडनेस, ठीक है, जीत की, अ, अच्छाई की जीत की तरफ ले जाना है। अच्छाई की जीत यानी कि लोगों को अच्छे अच्छे काम करने हैं, लोगों की हेल्प करनी है, इस तरीके की चीज़ें जो हैं ये इनका मिशन है कि लोगों तक इन चीज़ों को पहुंचाया जाए, ठीक है। ये इनका मिशन था। तो उनको रिवील हुआ कि अब उनको, उनके इन, इस मिशन का टाइम आ गया है, इसे पूरा करने का टाइम आ गया है, ठीक। फिर बात करते हैं जीसस जो कि गैलील के अराउंड घूमा करते थे, गैलील के आसपास घूमते थे, किसके साथ? अपने ट्वेल्व डिसाइपल्स के साथ, ट्वेल्व डिसाइपल्स के साथ घूमते थे और लोगों को प्रीचिंग किया करते थे, उपदेश दिया करते थे, टीचिंग किया करते थे, शिक्षाएं देते थे और साथ ही साथ हीलिंग द सिक, जो बीमार होते थे उनकी हीलिंग किया करते थे, ठीक है। Jesus went around Galilee with a group of twelve disciples, preaching, teaching and healing the sick.
तो लोगों की हेल्प इस तरीके से जीसस जो है वो जगह जगह घूम घूम के किया करते थे। चलिए आते हैं next topic, main teachings of Jesus. ठीक है, तो हम जीसस के बारे में जान रहे हैं कि जीसस का मिशन क्या था। अब आगे उनकी टीचिंग्स के बारे में आते हैं कि उनकी टीचिंग्स क्या थी, उनकी शिक्षाएं क्या थी उसके बारे में। तो मेन टीचिंग उनकी जो थी वो बहुत ही सिंपल थी लेकिन रेवोल्यूशनरी थी। ठीक है, Jesus teachings were simple yet revolutionary. कैसे थी वो समझेंगे। जैसे हेरोड था, मान लीजिए हेरोड बहुत क्रूअल था, ठीक है, तो हेरोड हुआ या कोई भी हुआ, तो एक होता है बहुत स्ट्रिक्टली कोई चीज़ फॉलो कराई जाती है, बट इनकी टीचिंग थी वो बहुत ही सिंपल थी, लोगों को आसानी से समझ में आ जाए, लोग उसे आसानी से फॉलो कर सकें, इस तरीके की थी, बट वो रेवोल्यूशनरी थी। ऐसा नहीं था कि सिंपल सी चीज़ थी बट उसका कोई इफेक्ट जो था वो बहुत सिंपल होगा, नहीं, वो रेवोल्यूशनरी थी कि चेंजेस जो थे वो उस चेंजेस जो थे वो लोगों में आसपास, लोगों के आसपास और साथ ही साथ पूरी सोसाइटी में दिखाई देते थे, उससे एक रेवोल्यूशन आया, इस तरीके की उनकी टीचिंग थी। ठीक है, he establish a code of conduct for men and women. उन्होंने मेन एंड विमेन के लिए कोड ऑफ कंडक्ट इस्टेब्लिश किया था। ठीक है, उनके लिए लॉ वगैरह बने थे, मतलब कि चीज़ें जो थी उनके लिए डिसाइड की गई थी। फिर अनकंडीशनल लव फॉर गॉड। ठीक है, जीसस की मेन टीचिंग में था अनकंडीशनल लव फॉर गॉड, कि गॉड को लव किया जाए अनकंडीशनल, ठीक है, जो कि अनकंडीशनल हो, उसकी कोई कंडीशन ना हो कि जब हमारे साथ अच्छा हो रहा है तो हम गॉड को अच्छा अच्छा कह रहे हैं, ठीक है, कह रहे हैं बड़े अच्छे हैं गॉड, फिर उसके बाद हमारे साथ बुरा हो रहा है तो हम कह रहे हैं नहीं गॉड तो बैड है, तो ऐसा कुछ नहीं। जैसे देखिए हमारे पेरेंट्स होते हैं, ठीक है, तो अगर हम अपने पेरेंट्स की बात करें तो कोई भी पेरेंट्स होते हैं वो अपने चाइल्ड को अनकंडीशनल लव देते हैं, ठीक है, तो उसी तरीके से जीसस की जो टीचिंग थी कि लोगों को गॉड से अनकंडीशनल लव करना चाहिए, ठीक है, true love for one's neighbour, और हर किसी को अपने आसपास के लोगों से ट्रू लव करना चाहिए, ठीक है, ये नहीं कि सामने जब है तब तो हम उसकी तारीफ कर रहे हैं, हम उससे प्यार प्यार कर रहे हैं और बाद में फिर है कि हम उस उससे मुंह मोड़ ले रहे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं था। तो उनकी टीचिंग यही थी, unconditional love for God, true love for one's neighbour, ठीक है। In his teaching God who was compassionate, forgiving, loving, ठीक है, तो उनकी टीचिंग में क्या था कि गॉड जो है वो क्या है, कंपैशनेट है, फॉरगिविंग है, लविंग है, यानी कि गॉड जो है वो बहुत दयालु है, ठीक है, कंपैशनेट है, लविंग है, सबको प्यार करते हैं, और फॉरगिविंग है कि कोई कुछ भी करता है गॉड उसको फॉरगिव कर देते हैं, उसे क्षमा कर देते हैं। तो उसी तरह से हम सभी जो कि गॉड के ही चाइल्ड हैं, हम सभी गॉड गॉड के चिल्ड्रन हैं, तो हमें भी इसी तरीके से रहना चाहिए, क्योंकि हम गॉड के बच्चे हैं ना, तो हमें वही चीज़ें फॉलो करनी चाहिए कि हमें भी कंपैशनेट होना चाहिए, हमें भी फॉरगिविंग होना चाहिए, हमें भी लविंग होना चाहिए। यानी कि हमारे आसपास जो भी लोग हैं, चाहे वो कोई सिनर्स हैं, ठीक है, चाहे कोई हमारे एनिमी है, चाहे कोई भी है, चाहे पुअर है, हमें ये चीज़ें नहीं देखनी चाहिए कि वो पुअर हैं, एनिमी है, सिनर्स हैं, हमें सभी के साथ जो है वो इसी तरीके से जो गॉड का बिहेवियर है कि कंपैशनेट है, फॉरगिविंग है, लविंग है, उसी तरीके से हमें भी सबके साथ रहना चाहिए, ऐसी उनकी टीचिंग थी, ठीक है। तो ये चीज़ें क्या है, अगर सोसाइटी में इस तरीके से हर किसी की सोच हो जाए तो चीज़ें जो हैं बहुत तेज़ी से चेंज हो, बहुत अच्छी हो जाए, ठीक है। इसीलिए उनकी टीचिंग जो थी वो सिंपल थी। देखिए किसी से, अ, लविंग, केयरिंग, फॉरगिविंग, ये सारी चीज़ें, इसमें किसी का कुछ लगता नहीं है, ठीक है, कि अलग से उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा, अ, चीज़ें जो हैं वो मेंटेन करनी है, बहुत ज़्यादा खर्च करना है, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये चीज़ें जो है, अ, उनकी जो टीचिंग थी वो बहुत सिंपल थी, बट वो रेवोल्यूशनरी थी, क्योंकि क्या था कि चीज़ें जो है, अ, फॉरगिविंग और ये सारी चीज़ें जो हैं उसके लिए अलग से हमें कुछ खर्च करने की ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन इससे हम देखते हैं जो चेंजेस आते हैं वो बहुत बड़े होते हैं और अच्छे होते हैं, ठीक है। तो हमें भी क्या करना चाहिए, सबके साथ इस तरीके से रहना चाहिए और साथ ही साथ जो भी नीडी हैं उन्हें हमें उनकी हेल्प करनी, हमें उनकी हेल्प करनी चाहिए, ठीक है। Jesus rejected the eye for an eye and tooth for tooth principle, ठीक है। तो ऐसा प्रिंसिपल था कि आई के बदले आई एंड टूथ के बदले टूथ, बट जीसस जो थे वो इस प्रिंसिपल को बिल्कुल ही रिजेक्ट करते थे। यानी कि जीसस का कहना था कि हमें अपने अंदर बदले की भावना नहीं रखनी है कि आँख के बदले आँख और दांत के बदले दांत, ये चीज़ नहीं है, ठीक है। तो इस प्रिंसिपल को उन्होंने पूरी तरह से रिजेक्ट किया। क्यों? क्योंकि वो पूरे सोसाइटी में लविंग, ठीक है, फॉरगिविंग, ये सारी चीज़ें लाना चाहते थे। तो ये उनकी मेन टीचिंग थी। Birth of Christianity, इसी में आगे हम चलते हैं। तो जीसस के बर्थ के बारे में हमने जाना, उनकी टीचिंग, प्रीचिंग, ये सारी चीज़ें क्या थी उसके बारे में हमने जाना। बट ऐसे कौन से कॉजेज़ थे जिसकी वजह से जीसस की डेथ हुई, ठीक है, जिसकी वजह से उन्हें पनिश किया गया। उनकी चीज़ें जो थी वो लोगों को बड़ी अच्छी लग रही थी, लेकिन फिर भी ऐसी कौन सी चीज़ें थी, कौन से कारण थे जिसकी वजह से उनको पनिश किया गया, उसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। Causes of Jesus death. Large number of people were attracted the goodness of Jesus, causing, causing Jewish leaders to be horrified and angered by his growing popularity. ठीक है, तो यही वो रीज़न था जिसकी वजह से जीसस को पनिश किया गया। क्या था कि जो जीसस की देखिए जो टीचिंग थी, प्रीचिंग थी, बड़ी ही सिंपल थी, बट वो रेवोल्यूशनरी थी। जीसस का क्या कहना था, सिंपल सी चीज़ थी कि गॉड हमसे अनकंडीशनल लव करते हैं, हमें भी गॉड के साथ अनकंडीशनल लव करना चाहिए। गॉड सभी के लिए लविंग होते हैं, केयरिंग होते हैं, फॉरगिवनेस उनके अंदर होती है, तो वही चीज़ें हमारे अंदर भी होनी चाहिए क्योंकि हम उनके च-, बच्चे हैं, ठीक है। ऐसी उनकी कह सकते हैं कि, अ, ये उनकी टीचिंग वगैरह थी, ठीक है। देखिए कोई भी रिलीजन होता है उसको हर कोई अपने अपने तरीके से लेता है, तो रिलीजन में जो चीज़ें होती हैं उनको लोग अपने अकॉर्डिंग समझते हैं। तो पहले से लोगों की सोच जो चली आ रही थी, थिंकिंग जो चली आ रही थी, तो कुछ उन लोगों को लगा कि जीसस जो है वो लोगों को बिगाड़ रहे हैं। इस तरीके से क्या है, चीज़ें जो है हमारी पीछे पहले से जो चली आ रही हैं, जीसस उन्हें बिगाड़ रहे हैं, तो इसलिए उन्हें वो चीज़ें अच्छी नहीं लगी कि जीसस जो कह रहे हैं, ठीक है, उनकी जो अच्छाइयाँ हैं, लोग उनकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, वो चीज़ें उन्हें पसंद नहीं हुई, जिसकी वजह से उन्हें एक तरह से डर भी लगा कि लोग जो हैं जीसस को फॉलो कर रहे हैं, और साथ ही साथ इसी वजह से वो बहुत ज़्यादा एंगर हुए और इसकी वजह से आगे उन्होंने गवर्नर से कंप्लेन कर दी। और फिर आगे हम देखते हैं कि क्या हुआ, ठीक है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया कि मेन कॉजेस क्या थे, कि उनकी गुडनेस थी जिसकी वजह से लोग अट्रैक्ट हो रहे थे और उसकी वजह से ज्यूइश लीडर्स जो थे वो उनसे एंगर्ड एंड हॉरिफाइड थे। जिस रिलीजियस लीडर और जीसस, इन दोनों के जो थॉट्स थे वो क्लैशेस हो रहे थे वहाँ पर, ठीक है, उनमें क्लैश हो रहा था, जिसकी वजह से जो रिलीजियस लीडर्स थे वो लोग जाते हैं किसके पास, रोमन गवर्नर पॉन्टियस पायलट के पास, ठीक है। तो रोमन गवर्नर पॉन्टियस पायलट नाम आपको याद रखना है। तो उनके पास वो जाते हैं, उन्हें कंसीडर करते हैं कि जी जीसस जो है वो रोमन पॉलिटिकल अथॉरिटी के लिए थ्रेट है, उनके लिए खतरा है, जिसकी वजह से उन्हें पनिश किया जाना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा जाकर उनके साथ वो कंसीडर करते हैं और उन्हें भी उन लीडर्स की बात सही लगती है, जिसकी वजह से जीसस पे ट्रायल चला जाता है और उन्हें मौत की सज़ा दे दी जाती है, ठीक है। Because of which Jesus was trialled and sentence to death. तो यही कॉजेस थे जिसकी वजह से जीसस जो थे उन्हें पनिश किया जाता है या उनकी डेथ हो जाती है। चलिए आगे बात करते हैं the crucifixion of Jesus. Jesus पे ट्रायल चला, उन्हें मौत की सज़ा दे दी गई, उन्हें किस तरीके से मारा गया उसके बारे में बात करेंगे, उनके क्रूसिफिक्शन के बारे में। तो उनको क्रूसीफाइड किस तरीके से किया गया आप लोगों ने हाँ, देखा है, जहाँ भी उनके पिक्चर्स होते हैं, ठीक है, उसमें आपने देखा है, उनके पिक्चर्स में देखा है और साथ ही साथ आपने पढ़ा भी है, तो इसका आइडिया आप लोगों को है कि ये क्रूसिफिक्शन जो था वो किस तरीके से किया गया था। उनके हैंड्स को, उनके फीट को कीलों से नेल्ड कर दिया गया था, जिसकी वजह से उनकी जो डेथ हुई वो कैसे हुई, स्लो एंड पेनफुल हुई। देखिए किसी को अचानक से मार दिया जाए, ठीक है, जैसे अगर किसी को केवल फांसी देते हैं, ठीक है, आपने देखा है, या किसी भी चीज़ से अगर मारते हैं, गन से ही मारा किसी को, तो ऐसे में शूट कर दिया गन से, तो ऐसे में क्या होता है, तुरंत लोगों की जान चली जाती है। बट यहाँ पर क्या है कि इनकी जो डेथ हुई वो बहुत ही पेनफुल थी, स्लो थी, स्लो थी क्योंकि इनको कीलों से नेल्ड कर दिया गया था, जिसकी वजह से क्या है, धीरे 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 वो जो पेन था इनको बहुत देर तक फेस करना पड़ा, ठीक है। He was crucified and nailed to his hand and feet, giving him a slow and painful death. But through his suffering he fulfilled his mission as the Messiah और सेवियर, ठीक है। तो जीसस जो थे उन्होंने ये चीज़ें सफ़र की, बट फिर भी उनको एक सेटिस्फैक्शन था। सेटिस्फैक्शन क्या था कि उनका जो मिशन था एज अ मसीहा, एज अ सेवियर, कि उस मिशन को उन्होंने पूरा किया। उन्हें पता था कि उनकी जो टीचिंग है उससे लोग अट्रैक्ट हो रहे थे, जिसकी वजह से ये लोग नाराज़ हुए, उनकी टीचिंग को लोग अडॉप्ट कर रहे थे, ठीक है। तो इसलिए उन्हें ये चीज़ समझ में आई कि उनका जो मिशन था वो फुलफिल करके उसके बाद उनकी डेथ हो रही है। On the third day after death the tomb of Jesus was found.
Even though it was sealed, his followers believed that Jesus was resurrected. ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो जीसस की जब डेथ हुई थी, जीसस को जब मारा गया था, उसके पहले ही उन्होंने अपने डिसाइपल्स, कुछ दिनों पहले ही उन्होंने अपने डिसाइपल्स से ऐसा बता दिया था कि उनके साथ आगे ऐसा होने वाला है। पहले से ही उन्होंने ये प्रेडिक्शन अपने, अ, जो फॉलोअर्स थे, अ, अपने जो डिसाइपल्स थे उनके, उनसे बोल रखा था। ठीक है, तो जीसस की जब डेथ हो जाती है तो सील्ड टॉम में उन्हें रखा जाता है, लेकिन, अ, आफ्टर थ्री डेज या फिर क-, अ, आफ्टर थ्री डेज क्या थर्ड डे पे, थर्ड डे पे देख, लोगों ने देखा कि उनके जो डिसाइपल्स थे उन्होंने देखा कि वो टॉम जो था वो खाली था। ठीक है, जिसकी वजह से उनके जो फॉलोअर्स थे उनका मानना था कि जो जीसस थे उनका रिसरेक्टेड हुआ। रिसरेक्टेड, रिसरेक्टेड मतलब कि उनका पुनर्जीवन हुआ, वो पु-, दोबारा से जीवित हुए। ठीक है, कि दोबारा से मतलब उनकी डेथ हो गई बट वो दोबारा से जीवित हुए, रिसरेक्टेड का मीनिंग है। ठीक है, तो उनके जो फॉलोअर्स थे उनका ऐसा बिलीव था और कुछ लोगों का ऐसा बोलना भी था कि उन्होंने जीसस को दोबारा से देखा था। जीसस को तो क्रूसीफाइड कर दिया गया, लेकिन फिर भी उनके जो फॉलोअर्स थे वो बढ़ते जा रहे थे, क्योंकि जीसस की जो टीचिंग थी, जीसस की जो गुडनेस थी, उसे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो थे वो अडॉप्ट कर रहे थे, जिसकी वजह से उनके फॉलोअर्स बढ़ रहे थे और यहीं से एक नई कम्युनिटी, क्रिश्चियन कम्युनिटी का जन्म होता है। ठीक है, नई कम्युनिटी, क्रिश्चियन कम्युनिटी यहाँ से बॉर्न होती है। अगर हम देखें पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा लोगों द्वारा अडॉप्ट किया जाने वाला रिलीजन अगर कोई है तो वो है क्रिश्चियन रिलीजन। ठीक है, तो Jesus enemies crucified him but he lived on in the heart and minds of his followers. ठीक है, तो जीसस जिसको कि, जिनको कि उनके जो एनिमीज थे उन्होंने क्रूसीफाइड कर दिया था, लेकिन फिर भी अपनी गुडनेस से, अपनी टीचिंग से, अपने फॉलोअर्स के हार्ट्स एंड माइंड में वो फिर भी आज भी जीवित हैं। ठीक है, मतलब जो उनके फॉलोअर्स उस टाइम के थे और यहाँ तक कि आज के टाइम में भी देखें तो उनकी गुडनेस की वजह से वो आज भी अपने, अ, जो फॉलोअर्स हैं उनके माइंड में आज भी जीवित हैं। The spread of Christianity, अब इस पे आते हैं। तो जीसस जो थे उनकी डेथ तो हो गई, लेकिन उसके बाद भी हम देखते हैं क्रिश्चियनिटी जो है वो आगे स्प्रेड होती है। कैसे स्प्रेड होती है उसके बारे में हम जानेंगे। तो जाहिर सी बात है लोगों के जो डिसाइपल्स होते हैं, लोगों के जो शिष्य होते हैं, वो उनकी टीचिंग को का कलेक्शन जो है वो रखते हैं और लोगों तक पहुंचाते हैं। वही चीज़ यहाँ भी था कि जीसस के मेन फोर डिसाइपल्स थे, जिनमें John, Matthew, Mark and Luke, इनका नाम आपको याद रखना है क्योंकि कभी-कभी आ जाता है जीसस के फोर जो डिसाइपल्स थे उनके नाम बताइए या जीसस के डिसाइपल्स के नाम बताइए, तो ये आपको याद रखना होगा। ठीक है, तो जीसस के जो मेन फोर डिसाइपल्स थे उन्होंने उनकी टीचिंग का कलेक्शन रखा था गॉस्पेल्स में। गॉस्पेल्स क्या है?
बाइबल का सेकेंड पार्ट, ठीक है, फर्स्ट पार्ट जो था स्टार्टिंग में वो ओल्ड टेस्टामेंट कहा जाता है, जो सेकेंड पार्ट है उसे गॉस्पेल्स कहा जाता है, और जिसमें कि जीसस की टीचिंग और क्रिश्चियनिटी जो है उसके बारे में है, ठीक है। तो गॉस्पेल्स में उन्होंने जीसस की जो टीचिंग थी उनका कलेक्शन रखा जिसे कि लोगों तक पहुंचाया। अब इनमें दो नाम और मेन आते हैं, ठीक है। The teaching of Jesus were spread as the foundation rock of the religion, ठीक है, एज अ रिलीजन इसकी फाउंडेशन जो है वो रखी गई किसके द्वारा, अ, ब-, हम देखते हैं कि पीटर के द्वारा, और बाद में पॉल जो कि क्रिश्चियनिटी में लोगों को कन्वर्ट कराते थे, उन्होंने इस तरीके से क्रिश्चियनिटी को स्प्रेड किया। चलिए आगे चलते हैं। The role of Constantine in spreading Christianity, ठीक है, तो कॉन्स्टेंटाइन का रोल अब देखेंगे। अभी हमने देखा उनके डिसाइपल्स जो थे, उनके फॉलोअर्स जो थे, वो क्रिश्चियनिटी को स्प्रेड कर रहे थे, लेकिन फिर भी वो बहुत तेज़ी से स्प्रेड नहीं हो रही थी, बहुत ज़्यादा लोगों द्वारा अडॉप्ट नहीं किया जा सक रहा था। उसमें अच्छाइयाँ होने के बावजूद भी लोग उसको अडॉप्ट करना चाहते थे, लेकिन फिर भी अडॉप्ट नहीं कर पा रहे थे। अभी भी जो क्रिश्चियन थे वो रोम में माइनॉरिटी में थे, माइनॉरिटी में थे इन द सेंस कि, अ, जो भी रिलीजन था वहाँ पे, वहाँ पर क्रिश्चियन रिलीजन के लोग जो थे वो बहुत ही कम संख्या में थे। क्यों? क्योंकि रोमन एम्पायर वगैरह जो थे उनकी तरह से अभी, अभी भी वो लोग अगेंस्ट थे क्रिश्चियनिटी के, ठीक है। तो अभी भी वो इनका विरोध कर रहे थे, इनका अपोज कर रहे थे, लोग इस वजह से उस, इस रिलीजन को फॉलो नहीं कर पा रहे थे। लेकिन अचानक से ड्रामेटिकली चेंज आता है इसमें, कब? जब रोम का एम्पायर बनता है कॉन्स्टेंटाइन, ठीक है। आइए देखते हैं। In Rome and Roman Empire about 300 years after the death of Jesus, but the situation change dramatically in 313 CE, ठीक है। इस दौरान चीज़ें जो हैं वो चेंज होती हैं। कैसे? रोमन एम्पायर कॉन्स्टेंटाइन जो था, won a major victory against his rival Maxentius, attribute to it to the inspiration of Jesus Christ and made Christianity a legal religion, ठीक है। तो रोमन, रोमन जो एम्पायर्स वगैरह थे, गवर्नर थे, पहले तो वो क्रिश्चियनिटी को, अ, कह सकते हैं कि पॉपुलर नहीं होने दे रहे थे, लोगों द्वारा अडॉप्ट नहीं किए, किए करने दे रहे थे। बट हम देखते हैं 313 सी के दौरान रोमन एम्पायर बनता है कॉन्स्टेंटाइन, जो कि बहुत ही एम्बिशियस होता है, ठीक है। तो इस टाइम में हम देखते हैं उसका राइवल मैक्सेंटियस। इस टाइम में रोमन एम्पायर जो था, ठीक है, थोड़ा सा आप समझेंगे, रोमन एम्पायर जो था, मान लीजिए ये रोम है, अभी हम लोग इसको मैप पे भी समझेंगे, ठीक है। ये मान लीजिए रोम है जो कि टू पार्ट्स में डिवाइड है। टू पार्ट्स में रोम, रोमन एम्पायर जो था वो डिवाइड था। जो इसका ईस्टर्न पार्ट था वो क्या था, वो रोम था, एंड इसका वेस्टर्न पार्ट जो था वो बेजेंटियम था, ठीक है। तो बेजेंटियम जो था वहाँ पे, ठीक है, अ, इस समय में कॉन्स्टेंटाइन जो था वो कहाँ का था, वो रोम का रूलर था, रोम में वो रूल कर रहा था। उसका राइवल जो था मैक्सेंटियस, उससे कॉन्स्टेंटाइन ने हराया, ठीक है। कॉन्स्टेंटाइन ने उसको हराया और फिर जब वो कॉन्स्टेंटाइन जो है उसे ये जो विक्ट्री मिली उसका पूरा पूरा क्रेडिट उसने किसे दिया? जीसस क्राइस्ट को दिया। उसने सबको बताया कि जीसस क्राइस्ट की वजह से ही मुझे ये विक्ट्री जो है वो मिली है, ठीक है। उन पे जो मेरा फेथ रहा उसकी वजह से मुझे ये विक्ट्री मिली है। और फिर यहाँ से उन्होंने क्या किया, कॉन्स्टेंटाइन ने क्या किया, क्रिश्चियनिटी को एक लीगल रिलीजन बना दिया। इसके पहले लीगल रिलीजन नहीं था, लोग जो अडॉप्ट कर रहे थे उन पर भी अत्याचार किया जा रहा था, बट यहाँ पर लीगल रिलीजन बन गया, यानी कि अब लोग इसको आसानी से अडॉप्ट कर सकते हैं। तो जो कॉन्स्टेंटाइन था, मैग्जेंटियस को उन्होंने हराया और हराते हुए अपनी जीत का क्रेडिट दिया किसको? जीसस क्राइस्ट को। और क्रिश्चियनिटी को उन्होंने एक लीगल रिलीजन के रूप में लोगों के सामने रखा कि एक लीगल रिलीजन है जिसे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अडॉप्ट करें। और यहीं से हम देखते हैं ड्रामेटिकली चेंज आता है, जो माइनॉरिटी में लोग थे वो अब मेजॉरिटी में आने लगे और आज के टाइम में हम देखते हैं सबसे ज़्यादा लोगों द्वारा अडॉप्ट किया जाने वाला रिलीजन क्रिश्चियन रिलीजन है, ठीक है। कॉन्स्टेंटिनोपल एज अ कैपिटल, ठीक है, कॉन्स्टेंटिनोपल को एज अ कैपिटल उन्होंने घोषित कर दिया, ठीक है, जो कि क्या था, बेजेंटियम सिटी का की साइट थी कॉन्स्टेंटिनोपल, उसे कॉन्स्टेंटाइन ने क्या कर दिया, रोम से शिफ्ट कर दिया कैपिटल को कहाँ पर, कॉन्स्टेंटिनोपल, ठीक है। यहाँ आपको समझ में आ गया कि जो कॉन्स्टेंटाइन था वो जब जीता तो उन्होंने रोम जो कि क्या था, कैपिटल था, कैपिटल को बेजेंटियम की तरफ उन्होंने शिफ्ट कर दिया और वहाँ पर कॉन्स्टेंटिनोपल को एज अ कैपिटल घोषित कर दिया। रिकग्नाइजेशन ऑफ रिलीजन, इस पे आते हैं। तो हमने देखा कि कॉन्स्टेंटाइन के द्वारा क्या किया गया कि इसे लीगल रिलीजन डिक्लेयर कर दिया। अब ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो थे वो आसानी से इसे अडॉप्ट कर सकते थे। तो इस वजह से अब हम देखते हैं जो माइनॉरिटी में पहले क्रिश्चियन थे अब वो तेज़ी से बढ़ने लगे, एज अ रिलीजन इसको रिकॉग्नाइज किया कर जाने लगा क्रिश्चियनिटी को, ठीक है। सेंट पीटर्स बेसिलिका जो कि अभी वेटिकन सिटी में है, क्यों? क्योंकि अब क्या था, अब चीज़ें स्प्रेड हो रही थी तो अब इसका हेडक्वार्टर बनाने की भी बात हुई कि कहीं ना कहीं वो हो जिससे कि चीज़ें जो हैं तेज़ी से स्प्रेड हों, लोग उसके बारे में जानें। तो रोम के वेटिकन सिटी जो आज की है वहाँ पर इसका हेडक्वार्टर जो है वो बनाया गया, सेंट पीटर्स बेसिलिका। और वहाँ के जो बिशप थे उन्हें एज अ पोप एक्नॉलेज किया गया। पोप यानी कि उन्हें माना गया कि वो कौन है, रिप्रेजेंटेटिव ऑफ गाइड गॉड। और आज के टाइम में भी हम देखें कि पोप जो है उन्हें रिप्रेजेंटेटिव ऑफ गॉड के रूप में माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये चैप्टर जो है वो कंप्लीट होता है। आई होप कि डाउट्स आपके जो भी थे वो क्लियर हो गए होंगे। तो बच्चों यहाँ पर हमारा ये चैप्टर होता है कंप्लीट। आई होप कि चीज़ें जो हैं वो आपको बिल्कुल समझ में आ गई होंगी, आपके डाउट सारे क्लियर हो गए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट सॉल्यूशंस के साथ एट LearnoHub। LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है।